नमस्कार, मैं आपके साथ सृष्टि मेहता। बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम हरियाणा डायरी में। देखिए, अंतिम व्यक्ति तक सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाने में जुटी हुई है हरियाणा सरकार, जिसने एक और बड़ा कदम उठाया है। अंत्योदय परिवारों के चेहरे पर मुस्कान लाने वाली योजना का नाम है हैप्पी कार्ड। ये रिपोर्ट देखिए।
विकसित भारत विकसित हरियाणा का संकल्प संजोए डबल इंजन सरकार एक के बाद एक कई सराहनीय योजनाएं चला रही है। हैप्पी कार्ड योजना हरियाणा सरकार की तरफ से चलाई जा रही इन्हीं योजनाओं में से एक है, जिसने अंत्योदय परिवार के चेहरे से आर्थिक कमजोरी की चिंता को हटाकर भरोसे की मुस्कान ला दी है। चाहे गरीब परिवार का बच्चा हो, युवा हो या फिर बुजुर्ग, मुफ्त बस यात्रा की सौगात ने ये भरोसा दिया है कि शिक्षा हो या रोजगार, पैसों की तंगी की वजह से सफर तय करने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। हरियाणा के हर जिले में सरकार की ओर से रोडवेज कर्मचारियों की स्पेशल ड्यूटी लगाकर युद्ध स्तर पर योजना से जोड़ने की तैयारी चल रही है। हरियाणा सरकार की तरफ से अंत्योदय परिवारों के लिए एक शानदार योजना की शुरुआत की गई है।
कहीं किसी धार्मिक स्थल के ऊपर भ्रमण करने के लिए जाना है, कहीं रिश्तेदारी में जाना है, कहीं किसी रिश्तेदारी में शादी में जाना है, तो इस योजना का लाभ उठाते हुए आप बस के अंदर फ्री में आप सफर कर सकते हैं। ये योजना ये सरकार ने आप लोगों के लिए चलाई है। मैं तेईस लाख ऐसे परिवार हैं और तेईस लाख परिवारों में से चौरासी लाख लोगों को हरियाणा प्रदेश के अंदर इस योजना का लाभ मिलने वाला है और बहुत सारे हमारे परिवार इस योजना का लाभ भी उठा चुके हैं। व्यक्ति इस कार्ड के माध्यम से एक हजार किलोमीटर की यात्रा का वो लाभ उठा सकता है इस योजना के माध्यम से।
अंत्योदय परिवारों के लिए सरकार की तरफ से सराहनीय कदम उठाया गया है। अब बी पी एल परिवार के लोग हरियाणा रोडवेज की बसों में मुफ्त में सफर कर सकेंगे। लाभार्थी सालाना एक हजार किलोमीटर तक की फ्री यात्रा कर सकेंगे। इसके लिए मोबिलिटी स्मार्ट कार्ड हरियाणा सरकार उपलब्ध करवाएगी।
हरियाणा रोडवेज के बस डिपो से यह हैप्पी कार्ड बनेगा। बाईस लाख नवासी हजार परिवारों के चौरासी लाख लोगों को इस योजना का लाभ मिलेगा। हरियाणा अंत्योदय परिवार परिवहन योजना के अंतर्गत परिवारों के लिए हैप्पी कार्ड बनाए जा रहे हैं। इस कार्ड के अंतर्गत लाभार्थी को प्रतिवर्ष एक हजार किलोमीटर की यात्रा का लाभ मिलेगा। एक हैप्पी कार्ड के लिए लाभार्थी को पचास रुपए का शुल्क देना होगा, जिसके अतिरिक्त कार्ड की लागत एक सौ नौ रुपये होगी और वार्षिक रखरखाव के लिए उनासी रुपए का शुल्क सरकार की तरफ से वहन किया जाएगा। परिवार के सभी सदस्यों का हैप्पी कार्ड अलग अलग बनेगा। हैप्पी कार्ड बनवाने के लिए पात्रता की बात करें तो आवेदक को हरियाणा का मूल निवासी होना चाहिए और अंत्योदय श्रेणी के पात्रों को ही इस योजना का लाभ मिलेगा। परिवार पहचान पत्र में इस इनकम की वेरिफिकेशन भी अनिवार्य है। ये कार्ड बनने के बाद लाभार्थी को हर साल एक हजार किलोमीटर की फ्री यात्रा का लाभ मिलेगा। योजना के अंतर्गत हरियाणा में बाईस लाख नवासी हजार परिवारों के चौरासी लाख लोगों को लाभान्वित किया जाएगा। हरियाणा सरकार की तरफ से इस योजना के लिए लगभग छह सौ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। योजना के अनुसार अंत्योदय परिवार के छह सदस्यों को सांकेतिक रूप से मोबिलिटी कार्ड दिए जाएंगे। हैप्पी कार्ड बनवाने के लिए जरूरी कागजातों की बात करें तो आपके पास परिवार पहचान पत्र, आधार कार्ड, आधार से रजिस्टर्ड नंबर और पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए। इसके अलावा हैप्पी कार्ड बनवाने के लिए आवेदन की पूरी प्रक्रिया भी आपको समझा देते हैं। Happy card Haryana transport department की तरफ से बनाया जाएगा। इसके लिए आपको ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की आधिकारिक वेबसाइट पर आवेदन करना होगा। हैप्पी कार्ड के लिए आवेदन करें के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद परिवार पहचान पत्र नंबर और कैप्चा कोड दर्ज करना होगा। इसके बाद ओ टी पी भेजे के ऑप्शन पर क्लिक करें और ओ टी पी की वेरिफिकेशन होगी। ओ टी पी वेरिफिकेशन के बाद परिवार की जानकारी प्रदर्शित हो जाएगी। फिर हैप्पी कार्ड आवेदन के लिए सदस्य का चयन करना होगा और इसके लिए भी मोबाइल नंबर और आधार कार्ड नंबर दर्ज कराना होगा। साथ ही ओ टी पी भेजे के ऑप्शन पर क्लिक कर नंबर वेरिफिकेशन हो जाएगी। अब आवेदन करें के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। आवेदन करने के पंद्रह दिन के अंदर हैप्पी कार्ड बनकर तैयार हो जाएगा। आप नजदीकी रोडवेज कार्यालय में जाकर अपना हैप्पी कार्ड ले सकते हैं।
तो है जी, आने वाले समय में गरीब आदमी के लिए बहुत सहारा होता है जी। और ये जो सरकार है, आने वाले समय में और भी गरीबों के लिए नई नई योजना लेके आ रही है जी, उसका लाभ उठाने के लिए जनता बहुत उत्साहित है जी।
तो आज कौन
हैप्पी कार्ड है जी, जो रोडवेज में एक हजार किलोमीटर तक का सफर फ्री में होता है जी।
किलोमीटर हम जा सकते हैं, कहीं फ्री यात्रा कर सकते हैं। सरकार का धन्यवाद करना चाहते हैं।
तो काफी
यहाँ के मुख्यमंत्री नायब सैनी ने दिया।
ये कहना गलत नहीं होगा कि चाहे अंत्योदय परिवारों के चेहरे की मुस्कान हो या हरियाणा का विकास, हरियाणा सरकार की ये योजना मील का पत्थर साबित होगी।